नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मंडी निरीक्षक के लिए Hindi व्याकरण एवं इंग्लिश व्याकरण के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूँ। दोस्तों यह प्रश्न आपके आने वाले व्यापम के हर एग्जाम में काम आएंगे, तो निश्चित ही आप प्रश्न में लास्ट तक जरूर बने रहिए। या जो भी व्यापम का भी एग्ज़ाम सामने है उन सभी में इसका उपयोग सिद्ध होंगे, तो निश्चित ही चलिए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको Hindi व्याकरण का क्वेश्चन बताऊंगा। दोस्तों इसी तरह के जॉब से तैयारी एवं प्रैक्टिस सेट हेतु चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें एवं प्रश्न अच्छा लगे तो लाइक एवं शेयर करना न भूलें और बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस करें, तभी आप तक नोटिफिकेशन पहुंच पाएगा। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे देगा, उसको भी जरूर से ज्वाइन करिए। तो दोस्तों आइए सबसे पहले देखते हैं Hindi के व्याकरण के इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट यहाँ पर उपयोगी साबित होंगे। सबसे पहले आपका जो क्वेश्चन है, कंठस्थ ध्वनि का उदाहरण है। आपको बताना है इनमें से कौन सा कंठस्थ ध्वनि का उदाहरण है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, और। नेक्स्ट है, सही वर्तनी वाले शब्द को चुनें। तो आपको यहाँ पर सही वर्तनी वाले शब्द चुनना है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर आपका ए होगा, शारीरिक। आपको दोस्तों यहाँ पर देखना है कि सही वर्तनी वाले प्रश्न व्यापम में अक्सर पूछे जाते हैं, समास, संधि, सभी यहाँ पर तरह के मैंने क्वेश्चन सेलेक्ट किया है, तो निश्चित है आप देखिए। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, ए होगा। नेक्स्ट है, मतैक्य में कौन सी संधि है, तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर, डी, वृद्धि संधि। मतैक्य में कौन सी संधि है, वृद्धि संधि, जिसमें डबल आई का मात्रा होता है उसमें अधिकांश में यहाँ पर वृद्धि संधि होता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। और दोस्तों मंडी निरीक्षक हेतु बहुत सारे प्रैक्टिस सेटों का वीडियो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप जाकर जरूर देखिए, वहाँ आपको हर तरह के क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है, दस मुख में कौन सा समास है, Hindi के मोस्ट I am P question है। दस मुख में कौन सा समास है, तो उसका सही आंसर क्या होगा, सी, बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट है, कन्यादान में कौन सा समास है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, बी, तत्पुरुष समास होगा यहाँ पर कन्यादान में, ठीक है। नेक्स्ट है, दशनन में किस प्रकार का शब्द है, दशनन किस प्रकार का शब्द है, ये यौगिक, योग रूढ़ या मिश्रित या रूढ़, इसमें चार ऑप्शन दिया गया है। व्यापम में भी सेम इसी तरह चार ऑप्शन रहेंगे, वन फोर्थ आपका माइनस रहेगा। जो आपका सही है आप उसी पर टिक लगाइएगा, जिसको आप नहीं जानते हैं उस पर आप रिस्क लेना, रिस्क बिल्कुल भी नहीं लीजिएगा। तो यहाँ पर दशनन में किस प्रकार का शब्द है, तो उसका सही आंसर क्या होगा, सी, योग रूढ़। दशनन में क्या है, योग रूढ़। नेक्स्ट है, रेलगाड़ी शब्द है, तो आपको बताना है यहाँ पर तत्सम है कि देशज है कि विदेशज है कि संकर है। तो रेलगाड़ी शब्द क्या है, तो यहाँ पर रेलगाड़ी शब्द है आपका संकर। नेक्स्ट है, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? दो, चार, छः, आठ। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी, चार होते हैं उत्पत्ति के आधार पर भेद के। नेक्स्ट है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? यहाँ पर देख सकते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? ए सूर्याणी, बी सूर्या, सी सूर्यो या डी सूर्याई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी सूर्या। नेक्स्ट है, भाववाचक संज्ञा बताइए। ए लड़कापन, बी लड़काई, सी लड़कपन या डी यहाँ पर लड़काईपन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सी लड़कपन। दोस्तों आपको व्यापम में जितने भी यहाँ पर एग्ज़ाम होंगे हाल ही में, उन सभी में आपका Hindi के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो निश्चित ही आप Hindi के सभी क्वेश्चनों को बारीकी से ध्यान देते हुए पढ़ते चलिए। आपका वन लाइनर है, आपको यहाँ पर याद होते भी चले जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द बहुवचन है आपको बताना है। तो इसमें माता है, प्राण है, लड़का है, किताब है, तो उसका सही आंसर क्या होगा? प्राण। प्राण में क्या है? बहुवचन है। नेक्स्ट है, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? ये भी क्वेश्चन व्यापम में पूछे जाते हैं, व्यापम हो या पीएससी हो या अन्य एग्जाम, तो यह क्वेश्चन आपको सभी एग्जामों में काम आएंगे, सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तो गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा यहाँ पर? तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी गिदड़ी। नेक्स्ट है, वृक्ष पर पक्षी बैठे, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? यहाँ पर देख सकते हैं, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? ए कर्म है, बी संप्रदान है, सी अपादान है, डी अधिकरण। तो इसका सही आंसर क्या होगा? अधिकरण, मतलब उस पर बैठे हैं, चिपका हुआ है, इस तरह से इसको पढ़ा जाता है, तो इसमें क्या आएगा? अधिकरण। नेक्स्ट है, गरीबों को वस्त्र दो, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कौन सा कारक है? ए करण कारक, बी अपादान कारक, सी संप्रदान कारक या डी कर्म कारक। तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? सी संप्रदान, जो अलगाव होता है यहाँ पर संप्रदान कारक होता है। यहाँ पर आपका पंद्रह क्वेश्चन है, नागर का पर्यायवाची शब्द है। ए नगर, बी चतुर, सी ढोल या डी ग्रामवासी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी चतुर होगा। नेक्स्ट है, उद्धत का विलोम शब्द है। सोलह क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, उद्धत का विलोम है ए सौम्य, बी सौख्य, सी उत्तम या डी कोमल। तो उसका सही आंसर क्या होगा? ए सौम्य होगा। नेक्स्ट है, जंगल में लगने वाले आग को कहते हैं, जो जंगल में लगने वाले आग उसको क्या कहते हैं? तो यहाँ पर बी आपका दवा नल।
नेक्स्ट है, हमेशा रहने वाले को कहते हैं, ए शाश्वत, बी आपका यहाँ पर समसामयिक, से प्राणदा या डी पार्थिव। तो उसका सही आंसर क्या होगा? ए शाश्वत होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से विराम चिन्ह नहीं है, ए अल्प विराम, बी पूर्ण विराम, सी निर्देशक चिन्ह या डी अवतरण। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा डी अवतरण, जो कि विराम चिन्ह नहीं है। बीसवां क्वेश्चन, यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। ए सरल वाक्य, बी संयुक्त वाक्य, सी मिश्रित वाक्य या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी मिश्रित वाक्य। नेक्स्ट है, हो सकता है राम का काम बन जाए, इसमें आपका क्या आएगा? हो सकता है राम का काम बन जाए, तो यहाँ पर ए निषेधवाचक, बी प्रश्नवाचक, सी संदेहवाचक या डी आपका आज्ञावाचक। तो उसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा यहाँ पर सी संदेहवाचक। यहाँ पर बोला गया है हो सकता है, तो यहाँ पर संदेह लगाया गया है। तो इस तरह आपके यहाँ पर हिंदी के इक्कीस क्वेश्चन थे। दोस्तों इसी तरह के आपको प्रश्न लगातार चैनल में मिलते रहेगा, तो निश्चित ही चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखे रहें और बेल घंटे के भी ऑल बटन को भी प्रेस कर कर रखे रहें। तो आइए नेक्स्ट इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आइए मैं आपको दिखा दूँ इंग्लिश के जो प्रश्न हैं, जिसमें ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है, the old woman whom I thought was a lunatic, इसमें आपको विच पार्ट्स हैज़ एरर, आपको चार पार्ट्स दिया गया है जिसमें आपको बताना है कि कौन सा पार्ट यहाँ पर आपका गलत है। तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? इसका सही आंसर बी होगा, पार्ट बी आपका यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट है, choose the correct statement recording for the following. आपको यहाँ पर सेंटेंस दिया है जिसको आपको सही चूज करना है। The student were officially told that they are not to cross the road. उसके बाद है अगेंस्ट द रेड लाइट. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आपका D, there is no error in the sentence. उसके बाद नेक्स्ट है तिरसठवां क्वेश्चन, यहाँ पर आइए देखते हैं। Choose the sentence which the use of preposition in the correct. तो इस तरह के क्वेश्चन आपको यहाँ पर में देखने को मिलेगा। तो उसका सही आंसर पूछ रहा है, आपको प्रीपोजिशन चूज करना है करेक्ट है। तो उसका सही आंसर क्या होगा? A try to see in from my points of view. Next है चूज द करेक्ट सेंटेंस, आपको यहाँ पर सही सेंटेंस चुनने को बोला गया है। चार आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, we were late due the blood. Next है our lateness was due the blind, the highway were slipping due to the ice. तो इस तरह यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी इसका सही आंसर होगा, our lateness was due the clouds. उसके बाद नेक्स्ट है पैंसठवां, आपको यहाँ पर सही जोड़े मिलाना है जो इंग्लिश में भी दिया है, match the words in column A with words आपका opposition meaning given the column B. तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, यहाँ पर स्पेरियस, ट्रांसपेरेंट्स, डेम्यूअल या सरप्लस। तो आपको यहाँ पर सही आंसर बताना है, तो उसका सही आंसर क्या होगा? सी यहाँ पर सही है। तो जो क्वेश्चन है, choose the correct sentence with expresses the sentence given below in passive voice. तो आपको यहाँ पर पैसिव वॉइस पूछा गया है। The residents celebrated the Independence Day. तो आपको यहाँ पर सही आपको चूज करना है वॉइस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? छियासठ का A, the Independence Day was celebrated by the residents. Next है choose the sentence in which there is no error. आपको इसमें से खाली बताना है कि कौन सा गलत है। ए है I trust English, B I can speak English, उसके बाद next I trust the English, I can speak the English fluently. तो इसका सही आंसर क्या होगा? सड़सठ का इसका सही जो आपको बताना है यहाँ पर बी एंड सी। नेक्स्ट है अड़सठवें question, her teacher told the class that. उसके बाद ए है आपका ह्यूमन हार्ट्स वार्स, उसके बाद आपका बी सी है आपका यहाँ पर अबाउट इज बीइंग अस, फिर है आपका डी एक क्लैनेट्स फर्स्ट। तो आपको choose the parts of above sentence with has a grammatical error. आपको यहाँ भी एरर बताना है। तो अड़सठवें का आपका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर बी होगा। नेक्स्ट है choose the correct synonyms for the words frugal. तो उनहत्तर का आपका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? बी, यहाँ पर ब्राइटल। नेक्स्ट है फिर आपको जोड़ी मिलाना है, match the one word substitute for word given in column A with single words given in column B. तो आपको कॉलम ए से कॉलम बी मिलाना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं A a lover of mankind, B a lover of oneself, C a lover of other are और अ लवर ऑफ फूड। तो आपको यहाँ पर सही आंसर बताना है, तो उसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर ए होगा, ए का आपका तीन आएगा, उसके बाद आपका बी का एक आएगा, फिर आपका सी का फोर आएगा, उसके बाद फिर आपका यहाँ पर डी का दो आएगा। तो इस तरह यह इंग्लिश के क्वेश्चन हैं जो कि।